हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका दिव्यजी जीगे के इस यूट्यूब चैनल में तो आज का हमारा पहला क्वेशन है किस किले को डोडगड या धूलरगड कहा जाता है तो यह कहा जाता है गागरौन के किले को यह जालावाड में इस्थित अरावली परवत माला केक सूदरन चटान पर काली सिंद और आहू नदियों के संगम पर इस्थित है यह किला जल दूर्ग की स्रेणी में आता है मतलब की चारों तरब से पानी से गिरा हुआ है और यह बिना किसी नीव के मुकुंद्रा पहाडी क सीधी चक्तानों पर खड़ा हुआ एक अनूठा किला है इसके लिए का निर्मा डोड राजपूतों के द्वारा करवाया गया था जो कि डोड राजपूत बीजल देव ने बारवी सदी में करवाया था डोड राजपूत के अधिकार के कारणी यह दूर्ग डोडगड या जिसने अचल दास कीची बीरगती को प्राप्त हुए थे और उनकी राणियों ने अपने आपको जोहर की अगनी में जोग दिया जिसे गागरोन का प्रथम साका कहा गया और दूसरा साका 1445 में पाल अनसी खीची जो की अचल दास कीची का ही पुत्र था पाल अनसी खीची मेहमूत खीची की मध्य युद्ध हुआ था जिसमें पाल अनसी खीची को भीलो ने मार दिया था और धीरस देव के नेत्रत्व में केसरिया हुआ और राणियों ने जोहर किया जिसे गागरोन का दूसरा साका कहा गया इस बिजय के बाद सुल्तान ने इस दुर्ग का नाम मुस्तफाबाद रख दिया इस गागरोन के किले में मुस्लिम संद पीर मिठे साहा हमी दुद्धीन चिष्टी की दरगा भी है और 21 जून 2013 को युनेसको की द्वारा विश्प दरवर सूची में इस दुर्गों को शामिल किया गया था यहां के तोते प्रसिद्ध हैं और य इंदू को मंदिर और मुस्लिमों को मश्रिद नजर आता है यह एक मात्र ऐसा किला है जिसके तीन परकोटे मौजूत हैं सामाने ता सभी किलो में दो ही परकोटे होते हैं हमारा दूसरा क्वशन है सास बहु का मंदिर कहां इस्थित है तो यह है नागदा में यह कुछ इस तरीके से दिखाई देता है यह उदैपुर से 23 किलो मेटर दूर नागदा गाम में इस्थित है यह मंदिर जो की भगवान विश्णू को समर्पित है और बोला जाता है इस पतनी भगवान विश्णू की भक्त थी तो उनके पूजा अर्चना के लिए महीपाल ने भगवान विश्णू का मंदिर बनवाया और कुछ सालों के बादी रानी के पुत्र का भिवा हुआ और उनकी बहु जो थी वो भगवान शिप को पूसती थी तो राजा ने अपनी बहु के लिए उसी मंदिर के पास भगवान शिप का मंदिर बनवाया तब से यह मंदिर सास बहु के नाम से मशूर हो गया इस मंदिर में भगवान विश्णू की 32 मीटर उची और 22 मीटर चौडी 100 बुजाओं वाली मूर्ती लगी हुई है जिसकी वज़े से इस मंदिर को स बात सम्मन जिले में छोटा सा धार्मिक नगर है नाथ द्वारा जो की बल्लब संप्रदाई की प्रमुक पीठ भी है और पिछवाई चित्रकला यहां का एक महतुपूर अंग है चित्रशैली का और पिछवाई शब्द का अर्थ होता है पीछे वाली यानि की जो कपड़ों पर बनाया जाता है प्रय सूती कपड़े पर यह पिछवाई की रचना की जाती है यह चित्र मंदिर की भव्वता बढ़ाने के साथ भकतों को स्रीकरशन के जीवन चरितर की भी जानकारी देते है इन प्रमुक आकरति में भगवान स्रीकरशन और राधा जी होते इन चित्रों को बनाने का जो मुख्यत चितारा जाती की लोगों के द्वारा किया जाता है इन कलाकरतियों के जो प्रमुक गड़ है वो नात-द्वारा और उदैपुर है और समय के साथ पिश्वाई कला भ्यवसाईग हो गई है तो मात्र मंदिरों में इह नहीं बल्कि इसको घरों में भी सजाया जाता है और खरीदार जो होते हैं अपनी इक्षा के अनुसार इसको अलग-अलग आखारों में और अलग-अलग विश्यों में बनवाते हैं मोरे नदी किसकी सहायक नदी है तो मोरे नदी माही नदी की सहायक नदी है जो की दूंगरपुर की पहाड़ियों से निकल कर गलिया कोट की निकट माही में मिल जाती है माही नदी की बात करें तो ये पश्चिमी भारत की एक प्रमुख नदी है जिसका उदगम मध्यपडे से होता है और गुजराल राजस्थान राज्यों से होती हुई खंबात की खाडी त्वारा अरब सागर में गिड़ जाती है इसकी कुल लंबाई है 576 किलो मीटर जिसकी राजस्थान में लंबाई है 176 किलो मीटर माही नदी को दक्षणी राजस्थान की स्वन्ट रेखा भी बोला जाता है और बांगर वे काथल की गंगा या आदिवासियों की गंगा भी बोला जाता है डूंगर और पासवाड़ा जिले की सीमा का निर्धारन भी माही नदी करती है माही नदी भारत की एक मात्र ऐसी नदी है जो करक रेखा को दो बार काड़ती है माही नदी की कुछ सहायक नदियां भी हैं जैसे की सोम, जाखम, चाप, अनास, मोरेन और इरू किस चेत्र को चपन का मैदान कहा जाता है तो ये कहा जाता है माही बेसिन को तो चपन का मैदान राजस्तान की माही बेसिन में है और ये चेत्र में डूंगर पूर बासवाड़ा जिले का दक्षणा बढ़ती चेत्र आता है इस मैदान पर माही बेसिन में 56 नदी नालों का जल प्रवाइद होने के कारणी इसे 56 या 56 का मैदान कहा जाता है खातौली का युद्ध कब लड़ा गया था? खातौली का युद्ध लड़ा गया था 15-17- Chair में और इबराहिम लोधी और महाराणा सांगा के बीच लड़ा गया था? महाराणा सांगा के बात करें तो महाराणा सांगा इनको महाराणा संगराम सिंग के नाम से भी चाना चाता है ये उदैपुर में सोधिया राजपूत राजबंश के राजा थे और राणा रायमल के सबसे छोटे पुत्र थे महाराना संगराम सिंग महाराना कुंभा के बाद सबसे प्रसिद्ध महाराजा थे और मेवाड में सबसे महत्योपूंट शाशक थे मेवाड उस समय एक रियासत हुआ करती थी जिसमें उदैपूर, चित्ताडगर्ड और भीलवाड़ा, राजसमंद ये सब जिले इसमें शामिल थे तो इन सब रियासतों को मिलाके मेवाड रियासत बोला जाता था तो महराणा सांगा है इन्होंने दिल्ली, गुजरात, मालवा, मुगल वाशाओं के आकरमंट से अपने राज्य की रक्षा की और इन्होंने मुगलों की अधीन तक अभी स्विकार नहीं की इन्होंने मेवाड में 1509 से 1528 तक साशन किया और इन्होंने अपना सामराजय उत्तर में पंजाव, सतलुस नदी से लेगर दक्षन में मालवा को जीत कर नर्मदा नदी तक कर दिया था और पश्यम में सिंदू नदी से लेगर पूर में बयाना भरतपुर गौलियर तक अपना राज्य विस्तार कर दिया था दिल्ली सल्तनत इब्राहिम लोदी को खातौली और बाडी के युद में इन्होंने दो बार परास्त किया और गुजरात के सुल्तान को हराया और मेवाड की तरफ बंडे से रोग दिया बावर को खानवा की युद्ध में पूरी तरीके से परास्त किया और बावर से बयाना का दुर्ग जीत लिया ये सोलवी शताबदी के सबसे शक्तिशाली शाशक थे राणा सांगा इतने बीड़ थे कि एक भुचा, एक आँख और एक टांग खोने के और अंगिनिक जक्मों के बावरूद भी इन्होंने अपना महान पराकरम नहीं खोया कहा जाता है कि राणा सांगा ने सो लड़ाईयां लड़ी और भिविन संगर्शों में इनकी आँख, हात, पैर खो गए इनको हिंदूपत की उपादी भी दी गई थी तो खातौली की लड़ाई जो थी वो इब्राहिम लोदी और माराना सांगा के बीच लड़ी गई थी 1517 इसवी में जो सिकंदल लोदी की मृत्य होने पर उनके पुत्र इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत लोदी वंच के नए सुल्तान बने थे तब राना सांगा के अतिक रमन की खबरे उनके पास पहुँची तो उन्होंने एक सेना तैयार की और मेवाड के खिलाफ मार्च किया उधर राना सांगा ने भी राजपूत योद्दाओं की बड़ी सेना तैयार की और उनसे मिलने के लिए आगे बड़े दोनों सेनाए हर्बती की सीमा ओपर खातौली गाम जो की कोटा में है वहाँ पे मिले इब्राहीम लोदी की सेना राजपूत के हमले को वरदाश नहीं कर सकी और पांच घंटे की इस लड़ाई के बाद सुल्तान और उनकी सेना लड़ाई के मैदान से भाग गई और लोदी राजकुमार राणा सांगा के कैद में फस गया जिनको बाद में फिरोती के भुकतान पर रिहा कर दिया गया इस लड़ाई में राणा सांगा ने अपना एक हाथ खो दिया और एक तीर भी उनके पैर में जालागाम जिससे जीवन भर के लिए वे लंगड़े हो गए आदिवासियों का हरीद्वार किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है गौत मेश्वर महादेव का मंदिर है तो बोला जाता है कि ये मंदिर पाप मूचन मंदिर है प्रतापगड जिले में इस्थित है और ये दक्षिनी राधिस्थान की काठल बांगड और मालवे समेथ आसपास के इलागों में आदिवासियों की हरीद्वार के नाम से जाना जाता है काठल बोला जाता है प्रताबगड को और बांगड में डूंगरपुर और बासवडा जिले आते हैं ये आदिवासियों का छेत्र है और इस मंदिर की आंगन में एक कुंड भी है जो माना जाता है कि यहाँ पर डुपकी लगाने मातर से ही सारे पाप नश्ट हो जाते हैं इसलिए इस मंदिर को आदिवासियों का हरीद्वार भी कहा जाता है और यहाँ पर डुपकी लगाने वाले व्यक्ति को एक पाक मुक्ती सर्टिफिकेट भी दिया जाता है जो व्यक्ति 11 रुपे दे कर उनको दिया जाता है यहाँ प्रतेख वर्ष मई महिने में मेला लगता है बोला जाता है कि यहाँ पे गौतम जीशी से अंजाने में एक जानवर की हत्या हो गई थी तो उन्होंने इस हत्या के दोस्ते मुक्ती पाने के लिए यहां तपस्या की और कुंड में इसनान करके पाप मुक्त हुए थे तो उस समय से ही इस कुंड में डुपकी लगाने की परंपरा शुरू हो गई लालगड महल कहां इस्तित है तो ये बीका नेर में इस्तित है बीका नेर राजस्तान की उत्तर पश्रिमी भाग में इस्तित एक जिला है जो अपने भैवव और इतिहास के लिए प्रिसिद्ध है और छेत्रुफल की दरश्टी से जैसलमेर और बाडमेर के बाद तीसरा सबसे बड़ा जिला है बीका नेर एक ऐसा शहर है जिसका निर्माट स्वामिक विशाल के लेके चारोः किया गया है इस शहर में और उसके आसपस की एरिया में कई के लिए इस्तित हैं जो इसे एक भव्य दरशनी स्थल बनाते हैं उनमें से एक है लालगड महल तो लालगड महल बीका निर के महराजा गंगा सी ने अपने पिता महराजा लाल सिंग की स्मृती में बनवाया था यह महल ब्रिटिश द्वारा बनवाया गया था इस महल का डिजाइन ब्रिटिश बास्तुकार सुविंटन जैकव ने किया था सारा का सारा महें लाल पत्थर से बना हुआ है जिस पर खुदाई का बड़ा उत्करष्ट काम है और यह काफी बिशाल है इसमें 100 से भी अधिक भव्य कमरे है इस महल की सबसे अद्बुस संडचना इसका भोजन कक्ष है जिसमें एक ही समय में लगभग 500 से भी अधिक लोग खाना खाने के लिए बैट सकते हैं और इसके लिए को सोनम कपूर की द्वारा जो फिल्म आई थी घूप सूरत में फबात खान के शाही घर के रूप में भी दिखाया गया है साला सर बाला जी का मंदिर कहां इस्तित है तो ये चूरू में इस्तित है ये बहुत ही फेमस मंदिर है ये एक हनुमान जी का मंदिर है जो की चूरू के साला सर गाम में इस्तित है माना जाता है कि यहाँ पे जो भी मनुकामनाय मांगी जाए वह पूरी होती है और यह इस्तल सिद्ध हनुमान जी की पीठ भी मानी जाती है ऐसा माना जाता है कि यहां हनुमान जी की प्रतीमा सुवत्य प्रकट हुई थी और भारत में यह एक मात्र बाला जी का मंदिर है जिसमें बाला जी की दाड़ी मूच है और प्रतेकवर्ष यहां पे दो बड़े मेलों का आयोजन भी किया जाता है ये मेले चैत्र और अश्विन पूर्णिमा महा में लगते हैं लाखो की संख्या में भक्तगंद देश बिदेश से यहां पे दर्शन के लिए आते हैं और यह मंदिर पूरे साल खुला रहता है गंगा नगर की जीवन रेखा कहा जाता है तो गंगा नगर की जीवन रेखा बोला जाता है गंग नहर को गंगा नगर राजस्तान के उत्तर में इस्थितेक जिला है और गंग नहर एक सिचाई परियोशना है जो कि गंगा नगर को सिचाई वे पानी के लिए सुभीधा उपलब्द करवाती है इसका निर्माण बीका नेर के महराजा गंगा सिंग के द्वारा किया गया था महराजा गंगा सिंग के प्रयास थे ही गंग नहर के निर्मान की द्वारा सतलूस नदी का पानी राजस्थान में लाने ही तू 4 दिसंबर 1920 को बीका नेर भागलपुर और पंजाव राज्यों के बीच सतलूस नदी घाटली समझोता किया था तो फिर 26 अक्टूबर 1927 को ततकालिन बायसराय लौड इर्विन ने श्री गंगा नगर के शिपपूर हेड़ बॉक्स पर इस नहर का उधगाटन किया और 26 अक्टूबर को इगंगा नगर इस थापना दिवस्थी मनाया जाता है यह नहर शतलूस नदी से पंचाब के फिरोशपूर के हुसैनी वाला से निकाली गई है और श्री गंगा नगर के सखा काम से राजस्थान में प्रवेश करती है इसकी कुल लंबाई 129 क्लोमीटर है जिसमेंसे 112 क्लोमीटर पंचाम में भेती है और 117 क्लोमीटर राजस्थान में है अचार जब गंग नहर का पुणर निर्मार्ण हो रहा था तो उस दौरान एक गंग नहर लिंक चैनल का निर्मार्ण भी करवाया गया था गंगा नगर उजले में सचाई और पानी की आवशकता पूरी करने के लिए जिसका उदगम हरियाना में लोहागर नामकिस्थान से किया गया और श्री गंगा नगर के साधु वाली गाम के निगर गंगनहर लिंक चैनल को गंगनहर से जोड़ा गया इसकी प्रमुक्षा खाये हैं लश्मी नारायन जी लाल गर्ल करणी जी समिक्षा तो बस यह ती आज की वीडियो अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना